एक, तू सच्चा, तेरा नाम सच्चा, मन वाने और शरीर से, किसी भी परकार से, किसी को कस्ट ना देना, सत्य का आचरण करना, चोरी ना करना, ब्रम्चरी वरत का पालन करना, किसी की भी निंदा ना करना, दूसरों से सत्कार, मान, पूजा ना चाहना, निंदित कर्मों को ना करना, मन और शरीर को पवित्र रखना, राग, द्वेश, कप्टा चार में ना पढ़ना, तरश्णा का सर्वथा अभाव हो जाने पर, सुख, संतोश और शान्ती का अनुभव करना, सरदी, गर्मी, भूख, प्यास, मान, अपमान, हानी, लाब, जै, पराजै, आदी द्वंदों को शान्ती पूरवक सहन करना, स्वयधर्म पालन में कस्ट को धहरिय पूरवक सहन करना, सत्पुर्शों का सत्संग करना, अभिमान और लज्जा को त्याग कर दूसरों की सेवा करना, यग, अगनी होत्र और प्रति दिन दान करना, वेद आदी सत्व शास्त्रों का प्रति दिन पठन पाठन करते रहना, परमेश्वर के नाम को जपना और उसके गुणों का केरतन करना, मन को वश में रखना, दीन दुखी लोगों के प्रति मन में करोना रखना, उनकी मदद करना, वेद शास्त्र, गुरु, महपुर्शों और इश्वर के बचनों में विश्वास रखना, उनमें कमी ना निकालना, सत्थ और असत्थ पदाल्थों का ग्यान होना, आसक्ति का अभाव होना, अतिसंग्रह और लोब से बचना, संशे, भ्रहम, मन की चंचलता से बचना, नीच पुर्षों का संग ना करना, दूसरों को करना, द्रोह ना करना, धैरिय रखना, एहंकार और भैसे रहित होकर शांत रहना, इश्वर में अनन्य भक्ति का होना, ये सब सत्थ पुर्षों के लक्षन कहे गए हैं, एक तू सच्चा, तेरा नाम सच्चा झाल